प्रश्न चौदह, दूसरों की क्षमताओं को कम नहीं समझना चाहिए, इस शीर्षक को ध्यान में रखते हुए एक कहानी लिखिए। उत्तर, हमें दूसरों की क्षमताओं को कम नहीं समझना चाहिए, क्योंकि जो ऐसा समझता है, वह अपने आप में घमंडी बन जाता है। इस संदर्भ में हम कछुआ खरगोश की कहानी लिख सकते हैं। की बात है कि एक तालाब में एक कछुआ रहता था। उस तालाब के पास ही एक बिल में खरगोश भी रहता था। तालाब में पानी पीने जाने के कारण खरगोश और कछुए में मित्रता हो गई। खरगोश बहुत चालाक था। वह कछुए की क्षमता को बहुत कम आंकता था। एक दिन दोनों में दौड़ की शर्त लग गई। जो निर्धारित स्थान पर पहले पहुँच जाएगा, उसी की जीत हो जाएगी। खरगोश दौड़कर आधी दूर तक जल्दी पहुँच गया। उसने सोचा कि अभी तो कछुआ को यहाँ तक आने में बहुत समय लगेगा, इसलिए वह पेड़ के नीचे विश्राम करने लगा। खरगोश को नींद आ गई। कछुआ धीरे धीरे चलते हुए निर्धारित स्थान पर पहुँच गया। वह कहीं पर रुका नहीं, चलता ही रहा। जब खरगोश की नींद खुली और उसने फिर से दौड़ लगाई तो उसने देखा कि कछुआ तो पहले ही वहां पहुंच चुका था। इस प्रकार कछुआ दौड़ में जीत गया। खरगोश को पछतावा हुआ, क्योंकि उसने कछुए की क्षमता को कम करके आंका था। इसलिए शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी दूसरों की क्षमताओं को कम नहीं समझना चाहिए।